नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Budget में आम लोगों के लिए हुई सबसे बड़ी घोषणा, IPS अधिकारियों के द्वारा घोषित किया गया अपने संपत्ति का ब्यौरा। सरकारी स्कूलों की बदहाली पर हाईकोर्ट ने लिया संज्ञान, कारण बताओ नोटिस का Sudhakar Singh ने दिया जवाब। भारतीय खिलाड़ियों पर चढ़ा Pathan फिल्म का जादू। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Budget में आम लोगों के लिए हुई सबसे बड़ी घोषणा। आज देश का पचहत्तरवां Budget वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा पेश किया गया है। बता दें कि इस Budget में आम लोगों के लिए एक बड़ी घोषणा की गई है, जिसके तहत मुफ्त खाद्यान्न योजना को एक साल तक बढ़ा दिया गया है। यानी कि अब लोगों को जनवरी 2024 तक मुफ्त खाद्यान्न योजना के तहत प्रति यूनिट 5 किलो अनाज मिलता रहेगा। इसके साथ ही पीएम गरीब कल्याण योजना के तहत केंद्र सरकार के द्वारा 2 लाख करोड़ रुपए का वहन किया गया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा है कि कृषि से जुड़े स्टार्टअप्स को प्राथमिकता दी जाएगी, जिसके तहत स्टार्टअप्स को प्रोत्साहित करने के लिए एग्रीकल्चर एक्सेलेरेटर फंड बनाया जाएगा। IPS अधिकारियों के द्वारा घोषित किया गया अपने संपत्ति का ब्यौरा। Bihar कैडर के IPS द्वारा घोषित अंचल संपत्ति का ब्यौरा गृह विभाग की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस ब्यौरा में डीजी, एडीजी के अलावा रेंज और जिलों के अधिकारियों की अचल संपत्ति भी शामिल है। जारी किए गए इस ब्यौरा से पता चलता है कि एडीजी रैंक के अधिकारियों के द्वारा डीजी की तुलना में ज्यादा जमीन और फ्लैट की खरीदारी की जाती है। मालूम हो कि यह ब्यौरा सरकारी ब्यौरा है, जिसे खुद IPS अधिकारियों के द्वारा जारी किया गया है। दरअसल केंद्र सरकार के द्वारा बनाए गए नियम के अनुसार सारे IPS अधिकारियों को हर हाल में अपनी संपत्ति का ब्यौरा 31 जनवरी 2023 तक जमा करना था। सरकारी स्कूलों की बदहाली पर हाईकोर्ट ने लिया संज्ञान। Bihar में सरकारी स्कूलों की बिगड़ी व्यवस्था और शौचालयों की दयनीय स्थिति को देखते हुए पटना हाईकोर्ट के द्वारा सख्त कदम उठाया गया है। बता दें कि बीते दिन हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा संज्ञान लेते हुए लोकहित याचिका पर सुनवाई करते हुए अपने दो पुराने आदेश का हवाला देते हुए अपर मुख्य सचिव सहित सभी जिलों के डीएम और डीईओ को आदेश दिया गया है कि वे स्कूल की बदहाली को लेकर रिपोर्ट तैयार कर पेश करें। इसके लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को एक हफ्ते का समय दिया गया है। बता दें कि इस मामले की अगली सुनवाई 7 फरवरी को की जाएगी। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में Bihar का चौंकाने वाला आंकड़ा आया सामने। भारत सरकार की ओर से संसद में आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 पेश किया गया है, जिसके तहत यह पाया गया है कि अर्थव्यवस्था में Bihar का विकास दर 10.98 फीसदी है। यानी कि विकास दर के मामले में देश में Bihar से अधिक विकास दर केवल आंध्र प्रदेश और राजस्थान का ही है। बता दें कि आंध्र प्रदेश का विकास दर ग्यारह दशमलव चार तीन प्रतिशत और राजस्थान का ग्यारह दशमलव शून्य चार प्रतिशत है। बता दें कि बढ़ोतरी वर्ष दो हजार बीस इक्कीस की तुलना में दो हजार इक्कीस बाईस में नौ दशमलव चार प्रतिशत दर्ज की गई है। वहीं Bihar में महंगाई दर सात फीसदी के करीब रहा है। ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में शहरी क्षेत्रों में महंगाई दर अधिक रही। इसके अलावा Bihar में शिशु मृत्यु दर में भी कमी देखी गई है। बताया गया है कि वर्ष दो हजार दस में Bihar की शिशु मृत्यु दर अड़तालीस थी, जो अब घटकर सत्ताईस हो गई है। Bihar में आज से शुरू हुई inter परीक्षा, लेकिन इस वजह से कुछ छात्र हुए मायूस।
आज से बिहार बोर्ड के इंटर परीक्षा की शुरुआत हो गई है। ऐसे में परीक्षा के लिए जारी किए गए गाइडलाइन का फॉलो किया गया। बता दें कि इस दौरान जो भी परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र पर जूते मोजे पहनकर परीक्षा देने आए, उनसे जूते उतरवा दिए गए और उन्हें नंगे पैर ही एग्जाम सेंटर में जाने की अनुमति मिली। हालांकि चप्पल पहनकर आए परीक्षार्थियों को सीधे प्रवेश मिल गया। इसके साथ ही परीक्षार्थियों का चेकिंग करने के बाद ही उन्हें प्रवेश दिया जा रहा है। इसके अलावा आज के परीक्षा में कुछ विद्यार्थी ऐसे भी रहे जो परीक्षा सेंटर पर कुछ मिनट लेट से पहुंचे, जिन्हें नियम के अनुसार परीक्षा सेंटर में घुसने नहीं दिया गया। ऐसे में वे परीक्षार्थी गेट पर रोने लगे और प्रवेश देने के लिए गुहार भी लगाए, मगर उनकी एक नहीं सुनी गई, जिसके बाद परीक्षार्थी सड़क पर आ गए और ट्रैफिक जाम कर प्रदर्शन भी किया। JP Setu के समानांतर बनने वाले सिक्स लेन पुल इतने महीने में बनकर होगा तैयार। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा JP Setu के समानांतर बनने वाले सिक्स लेन पुल को लेकर निविदा जारी कर दी गई है, जिससे कि अब सिक्स लेन पुल के बनने का रास्ता साफ हो गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, गंगा नदी के ऊपर बनाए जाने वाले इस पुल के निर्माण में दो हजार छह सौ पैंतीस दशमलव आठ नौ करोड़ की राशि खर्च की जाएगी। वहीं इस सिक्स लेन पुल की लंबाई चार दशमलव पाँच छह किलोमीटर होगी और अप्रोच रोड की लंबाई दो दशमलव तीन छह नौ किलोमीटर होगा। इसके साथ ही इस पुल को गंगा एक्सप्रेसवे से जोड़ने के लिए तीन दशमलव शून्य आठ पांच किलोमीटर की अलग से एक सड़क तैयार की जाएगी। बता दें कि इस पुल के निर्माण को पूरा करने का लक्ष्य बयालीस महीने तक रखा गया है। अब सरकारी स्कूलों में भी digital class. Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा Bihar के सरकारी स्कूलों में नए सत्र से विद्यार्थियों को डिजिटल कक्षा की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी, जिसके बाद विद्यार्थी घर बैठे ही विशेषज्ञ शिक्षकों के वीडियो को देखकर पढ़ सकेंगे। बता दें कि नौवीं और दसवीं के हर विषय का चैप्टर वार डिजिटल कक्ष तैयार किया गया है। इसके लिए राज्य भर से बीस शिक्षकों की टीम बनाई गई थी। इसमें एक शिक्षक के द्वारा संबंधित विषय के किसी एक चैप्टर का पैंतालीस मिनट का वीडियो तैयार किया गया है। मालूम हो कि इस वीडियो से स्कूल प्रशासन द्वारा उन्नयन योजना के तहत चल रहे स्मार्ट क्लास में पढ़ाया जाएगा और साथ ही इस वीडियो को दीक्षा पोर्टल, Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की वेबसाइट और यूट्यूब चैनल पर भी अपलोड किया जाएगा। अब पाटलिपुत्र बस टर्मिनल जाना होगा आसान। बुधवार से यानी कि आज से पटना शहर के चार रूटों पर सरकारी सिटी बस के परिचालन की शुरुआत हो गई है। बता दें कि इन रूटों पर परिचालन की शुरुआत होने से अब लोगों को पाटलिपुत्र बस टर्मिनल तक जाना काफी आसान हो गया है। अब लोग Danapur railway station, Danapur Patna airport और गांधी मैदान से बड़े ही आराम से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल जा सकते हैं। दरअसल पटना जिला प्रशासन और Bihar राज्य पथ परिवहन निगम की ओर से शहर के इन चार स्थानों से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल को जाने के लिए अंतिम मंजूरी देने के बाद पायलट प्रोजेक्ट के तहत आज से 15 फरवरी तक इन सभी चार नए रूटों पर ट्रायल शुरू किया जा रहा है। इसके अलावा आज से गांधी मैदान से 25 नई सीएनजी बसों के परिचालन की भी शुरुआत की गई है, जो कि गांधी मैदान से दानापुर, पटना एम्स, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर और Bihar शरीफ तक जाएगी।
चार जनवरी को शरद यादव का अस्थि कलश पहुंचेगा वैशाली। दिवंगत नेता शरद यादव की अस्थि कलश चार जनवरी को पटना पहुंच रही है, जिसके बाद सड़क मार्ग से पटना होते हुए हाजीपुर के रास्ते शरद यादव के अस्थि कलश को मधेपुरा लेकर जाया जाएगा, जहां उनके निवास स्थान पर अस्थि कलश का विसर्जन किया जाएगा। बता दें कि अस्थि कलश यात्रा वैशाली के कई स्थानों से होकर गुजरेगी, जिसमें Bihar के उप मुख्यमंत्री समेत आरजेडी के कई नेता और कार्यकर्ता भी शामिल होंगे। मालूम हो कि अस्थि कलश यात्रा को लेकर हाजीपुर के सर्किट हाउस में महुआ विधायक डॉक्टर मुकेश रोशन के नेतृत्व में एक बैठक की आयोजन की गई थी, जिसमें आरजेडी के द्वारा खास रणनीति बनाई गई है कि ज्यादा से ज्यादा लोग किस तरह अस्थि कलश यात्रा में शांतिपूर्ण तरीके से शामिल हो पाए। Budget 2023 पर बोले Tejashwi Yadav. आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा अपना पांचवा और देश का पचहत्तरवां budget पेश किया गया। इस पर Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि Bihar को इस आम budget से कोई उम्मीद नहीं थी। बीजेपी के लोगों ने Bihar को ठगने का काम किया है। Bihar के लोगों को कुछ नहीं मिला है। उन्होंने कई वादे किए, लेकिन किसी भी वादे को पूरा नहीं किया। इससे पहले जब budget पेश किया जाता था तो सभी लोगों को ध्यान में रखते हुए पेश किया जाता था, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं होता। Budget में महंगाई, बेरोजगारी जैसे चीजों को रोकने के लिए कोई विजन नहीं दिखाया गया है। पहले केंद्र सरकार Bihar राज्य को विशेष रूप से सहायता करती थी, लेकिन अब वह सहायता साल दर साल कम होते जा रही है। Bihar कांग्रेस विधायक दल के नेता उपेंद्र कुशवाहा पर साधा निशाना। Bihar कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा के द्वारा जेडीयू के नेता उपेंद्र कुशवाहा पर निशाना साधा गया है। उन्होंने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा जो भी बयान देते रहे हैं वह बीजेपी के दबाव में दे रहे हैं। वहीं उपेंद्र कुशवाहा जो हिस्सेदारी मांग रहे हैं, उस पर सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि वे किस बात की हिस्सेदारी की मांग कर रहे हैं। Bihar की जनता ने मुख्यमंत्री को चुना है तो जनता उनसे हिसाब मांग सकती है, लेकिन उन्हें किस बात की हिस्सेदारी चाहिए। बता दें कि अजीत शर्मा का यह साफ कहना है कि उपेंद्र कुशवाहा जो भी बयान दे रहे हैं वे सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के दबाव में आकर दे रहे हैं। इन पर क्या कार्रवाई करनी है ये मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष द्वारा निर्णय किया जाएगा। कारण बताओ नोटिस का सुधाकर सिंह ने दिया जवाब। राजद नेता पूर्व मंत्री सुधाकर सिंह के द्वारा पिछले कुछ दिनों पहले लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी की जा रही थी, जिसे लेकर पार्टी की ओर से राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बार सिद्दीकी के द्वारा उनके खिलाफ कारण बताओ नोटिस जारी कर पंद्रह दिनों का जवाब मांगा गया था। इसी कारण बताओ नोटिस को लेकर सुधाकर सिंह ने अब Tejashwi Yadav को जवाब दे दिया है। अब देखने वाली बात यह होगी कि पार्टी की ओर से सुधाकर सिंह के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाती है। गौरतलब है कि राजद विधायक सुधाकर सिंह के खिलाफ बयानबाजी को लेकर चर्चा में बने रहे हैं। भारतीय खिलाड़ियों पर चढ़ा Pathan फिल्म का जादू। बॉलीवुड के किंग शाहरुख खान की फिल्म Pathan का जादू अब भारतीय खिलाड़ियों पर भी चढ़ गया है। बता दें कि भारतीय टीम के खिलाड़ी खुद को तरोताजा रखने के लिए सिनेमा घर पहुंचे और सभी ने Pathan मूवी देखी। इससे जुड़ी एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जिसमें कुलदीप यादव, शुभमन गिल, राहुल त्रिपाठी, ईशान किशन, शिवम मावी, युजवेंद्र चहल और सूर्य कुमार यादव नजर आ रहे हैं। दरअसल देश भर में बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान की फिल्म Pathan विवादों के बीच 25 जनवरी को रिलीज हो चुकी है, जिसका मजा लेने में अब भारतीय खिलाड़ी भी पीछे नहीं रह रहे हैं। बता दें कि आज भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, रवि कुमार राम, महमूद अंसारी, भान प्रकाश मौर्य, अखिलेश यादव, कविता कुमारी, नुन्नू गोलू कुमार, कुश कुमार यादव, कन्हैया कुमार, नुसरत बनो, मोहम्मद नौशद राजा, शंकर मुखिया, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar के सरकारी स्कूलों में digital class लगने से बच्चों को कितना फायदा होगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।